Hello everyone, welcome back to my YouTube channel cook with Sonam. और कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। और आज मेरी किचन में बनने वाला है ये लौकी के कोफ्ते, जो कि खाने में एकदम डिलीशियस लगते हैं। और मैं यही बनाना आपको बताऊंगी, वो भी कुछ न्यू टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तो आइए जल्दी से देख लेते हैं कि कैसे बनते हैं ये। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ये हाफ़ के जी से थोड़ा ज़्यादा होगा लौकी Bottle guard वो लिया है और मैंने इसे कद्दूकस करके थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करके इसे ऐसे तिरछा करके रख दिया था ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा वाटर होता है ना लौकी में वो निकल जाए। तो ये ऐसे हम इसे अपनी हथेलियों से दबाते हुए इसका जो भी इसमें एक्स्ट्रा वाटर है पूरा निकाल देंगे और इससे क्या होगा, ये एकदम ड्राई ड्राई हो जाएगी तो बनाने में काफ़ी इजी रहता है। तो आप भी ऐसा ही करें। ये देखिए इस तरीके से मैंने पूरी लौकी का ये एक्स्ट्रा वाटर निकाल दिया है और इसके बाद लौकी कुछ ऐसी दिख रही है। देखिए कितना ड्राई हो गई है ये। तो अभी हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड कर देते हैं। यहाँ पर मैंने ये टू मीडियम साइज़ की अनियन लिया है, जिसे मैंने ऐसे डाइस में कट करके रखा है। और यहाँ पर मैंने फोर फाइव ग्रीन चिलीज़ ली हैं। आपको जितनी पसंद हो तीखा आप उतना ही डाल सकते हैं। साथ ही में धनिया पत्ती, कोरिएंडर लीव्स, इनको मैंने पहले अच्छे से वॉश करके ही कट किया है। ये सब चीज़ें मैंने इसमें डाल दी हैं। आप जितनी क्वांटिटी में बना रहे हो आप चीज़ें उसी हिसाब से डाल सकते हैं। साथ ही में वन टेबल स्पून ऐड किया है जिंजर गार्लिक पेस्ट। आप जब भी भी ये लौकी के कोफ्ते बनाएं तो जिंजर गार्लिक पेस्ट आप ज़रूर डालें, इससे बहुत ही यम्मी बनते हैं। साथ ही में इसमें ऐड कर देंगे हम बेसन। बेसन मैंने five to six table spoon के करीब ऐड किया है। अभी मैं डालकर देखूंगी, अगर और ज़रूरत पड़ी तो हम और ऐड कर लेंगे। साथ ही मैं डाला है वन टेबल स्पून धनिया पाउडर और हाफ टेबल स्पून के करीब मैंने ऐड किया है टर्मरिक, हल्दी पाउडर। साथ ही में इसमें ऐड कर देंगे हम chilli powder. One and half table spoon के करीब मैंने ऐड किया है। मसालों की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा रख सकते हैं। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऐसे स्पून से तो मिक्स नहीं होगा, तो आप हैंड से ही कर दें अच्छे से। ये देखिए इस तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे हम।
अच्छी तरीके से। ये कोफ्ते खाने में बहुत ही यम्मी लगते हैं। साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी मैं गरम मसाला हाफ़ टेबल स्पून। तो ये नेक्स्ट टिप्स है आपके लिए कि जब भी आप कोफ्ते बनाएँ तो गरम मसाला ज़रूर ऐड करें और थोड़ा सा हींग, यानी कि वन फोर टेबल स्पून के करीब, इससे बहुत ही यम्मी बनते हैं हमारे कोफ्ते। तो कोफ्तों का जो मिक्सचर रेडी हो जाए, रेडी होने के एकदम जब भी आपको बनाने हो, आप उसमें सॉल्ट तभी ऐड करें, पहले से ऐड करके ना रखें, वरना इसमें और वाटर निकल आएगा। तो मैंने जैसे ही बनाना शुरू किया है, उसी से जस्ट पहले डाला है मैंने सॉल्ट। तो ये देखिए, यहाँ पर हमारा कढ़ाई में मैंने रिफाइंड रखा है, वो भी गर्म हो गया है। तो इसे हम कोफ्तों की शेप में इस तरीके से रख देंगे बनाकर इसमें। ये देखिए, आप जितने मोटे पतले बनाना चाहें आप ऐसे बना सकते हैं, क्योंकि ग्रेवी में जाने के बाद ये बहुत ही फूल जाते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हम इन्हें डाल देंगे और आँच को यहाँ पर आप पहले तो थोड़ा तेज़ रखें जब आप इनको बनाएँ और पूरे डालते जाएँ, और उसके बाद आप फ्लेम को मीडियम पे कर दें ताकि अच्छे से ये अंदर तक पक जाएँ। तो ये देखिए, एक साइड से ये हो चुके हैं तो मैं इन्हें दूसरी साइड से पलट दूँगी। अगर आप इनको कम आंच पे पकाएँगे तो ये बहुत ही अच्छे बनेंगे, आपका ऑयल भी ज़्यादा नहीं जलेगा, वेस्ट नहीं होगा। तो ये टिप्स है आप सभी के लिए, जब भी आप पकोड़े या कोई कोफ्ता वगैरह बनाएं, पहले आंच ज़्यादा रखें, उसके बाद आप मीडियम या लो पे रख के ही पकाएं तो अच्छे से अंदर तक पक जाएंगे। तो ये देखिए, ये मैंने इनको अच्छे से उलटते पलटते हुए पका लिया है और खुशबू तो एकदम लाजवाब आ रही है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, इस तरीके से आपके कोफ्ते बहुत ही यम्मी बनेंगे। ये देखिए, अभी हम इनको निकाल लेते हैं एक प्लेट में और ऊपर से एकदम क्रंची क्रंची हो जाते हैं ये। वैसे डालना हमें ग्रेवी में ही है, पर इन्हें अच्छे से हमें पकाना होता है ताकि अंदर से जो कच्चापन है लौकी का अंदर तक वो पूरा निकल जाए। तो इसी तरीके से मैं और कोफ्ते भी बनाकर रेडी कर लूँगी। तो यहाँ पर मेरी थोड़ी सी वीडियो डिलीट हो गई। तो ये मैंने यहाँ क्या किया, ऑयल में वन टेबल स्पून ऑयल में मैंने यहाँ पर टमाटो का जो टमाटो प्योरे है उसे पीस कर डाल दिया है, दो टमाटर का, और उसे जस्ट वन मिनट ही पकाया है मैंने। और उसके बाद इसमें थोड़ा सा सॉल्ट ऐड किया है।
और यहाँ पर हम मसाले ऐड कर देंगे। वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून ऐड किया है मैंने चिली पाउडर। दोबारा से वही बोलूँगी कि मसालों की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। हाफ़ टेबल स्पून डाला है मैंने टर्मरिक पाउडर। तो यहाँ पर मैंने टू टमाटोज़ को मिक्सचर में अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और उसे ही डाला है पीस कर। और मैंने यहाँ पर वन टेबल स्पून डाला है काश्मीरी लाल मिर्च। आपके पास हो तो आप डाल सकते हैं, वरना आप स्किप कर सकते हैं। इससे कोई कलर आ जाता है थोड़ा अच्छा सा, कोई तीखापन नहीं आता है, बस कलर एकदम बढ़िया सा दिखता है ग्रेवी का। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया है। और यहाँ मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँगी ताकि जो हमारा टमाटर है और मसाले अच्छे से पक जाएँ। तो ये देखिए इस तरीके से। तो इसे पकने के लिए मैं दो मिनट के करीब छोड़ूँगी मीडियम फ्लेम पर, ताकि जो ऑयल है अच्छे से सरफेस पे आ जाए और मसाला अच्छे से भुन जाए। तो ये देखिए दो मिनट बाद मसाला भुन गया तो मैंने इसमें सारे कोफ्ते डाल दिए हैं। और ग्रेवी जितना आपको रखना हो थिक या थोड़ा सा रनी आप उसी तरीके से रख सकते हैं। मैंने थोड़ा ही वाटर डाला है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि कोफ्ते पूरा पानी पी जाते हैं और एकदम फूल के मोटे मोटे हो जाएँगे थोड़ी देर बाद। तो यहाँ पर पानी डालने के बाद थोड़ी देरी से पकने रखेंगे हम। साथ ही मैं डाल दूँगी धनिया पत्ती। लग रहे हैं ना देखने में एक ला एकदम लाजवाब बढ़िया। ये रेसिपी बहुत ही कमाल की है, आप ज़रूर ट्राई करें। और यहाँ पर मैंने डाला है थोड़ा सा गरम मसाला वन फोर टेबल स्पून के करीब। और ये डालने के बाद हम इसे मीडियम फ्लेम पर या फिर लो फ्लेम पर पकने को छोड़ देंगे दो से ढाई मिनट के करीब, इससे ज़्यादा नहीं, ताकि जो ऑयल है अच्छे से सरफेस पे आ जाए और हमारे कोफ्ते ग्रेवी को अच्छे से ऑब्जर्व कर ले अंदर तक। ये देखिए, ये पूरे अच्छे से पक गया है तो मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया है। ऑयल भी एकदम सरफेस पे आ चुका है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इनसे। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। मैंने और भी बहुत सी रेसिपी डाली है, उनका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर डालूँगी और आई बटन में आप ज़रूर चेक करें। तो आइए कर लेते हैं इसे सर्व। तो यहाँ पर मैंने ये अपना प्यारा सा एक बॉल लिया है, इसी में सर्व करूँगी। आपको जैसे पसंद हो आप वैसे इसको सर्व कर सकते हैं और खा सकते हैं इसे आप जीरा राइस के साथ, चपाती के साथ, पराठे के साथ और रुमाली रोटी के साथ तो बहुत ही यम्मी लगते हैं।
तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें जब भी आप ये कोफ्ते की रेसिपी ट्राई करें कि कैसी बनी थी आपकी ये रेसिपी। तो इस तरीके से हम इसे सर्व कर लेंगे। पहले मैं ये कोफ्ते इस तरीके से नहीं बनाती थी, पर जब से मैंने ऐसे ट्राई किया है बहुत ही अमेजिंग बनते हैं, आप ज़रूर ट्राई करें। तो इसमें थोड़ा सा ग्रेवी भी डाल देंगे। वो पता नहीं क्या है, जब भी मैं सर्व करती हूँ गिरता ज़रूर है। तो यहाँ पर मैं इसे ऊपर से गार्निश कर दूँगी दो ग्रीन चिली के साथ। इसे मैंने बीच से कट किया है और ऊपर से डाल देंगे हरा धनिया। तो लीजिए, रेडी है हमारे ये लौकी के कोफ्ते। तो आप भी जल्दी से जाइए और ट्राई कीजिए और अपने घर वालों को बनाकर खिलाइए। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आप इंजॉय कीजिए, अपनों का ख्याल रखिए, प्यार बांटिए, खुश रहिए। बाय बाय एवरीवन। और हाँ, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करके जाएं। Bye bye.